हलो वी वस देली हिल टिप्स में आपका स्वागत है दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे बतायोंगे टिप्स आपको तुरण मिल जाए और साथ ही विल आइकॉन को क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले दिखने के लिए स्वस्तनिरोग और सुचारू रखने के लिए रखते चाप कलेस्टरॉल पर नियंतरण रखना अतीज ज़रूरी है दोस्तों योगा करना वियायाम करना और साथी सेर करना और संतुलित आहार डाइट में शामिल करना हर्डी हाट के लिए खास ज़रूरी है इसी लिए आज हम आपको अपना हार्ट हल्डी रखने के आसान उपाय बता रहे हैं इन्हें अपनाईए और दिल की बिमारियों से दूर रहे और एक हल्डी एंड स्ट्रॉंग हार्ट पाएं आज के तनावरस्त जीवन में रिदेरों का खत्रा दिन प्रती दिन बरता जा रहा है रिदे को स्वस्त रखने के लिए व्यायाम करना जरूरी होता है थोड़ा समय व्यायाम के लिए निकालिए प्रतिदिन कम से कम आदे घंटे तक व्यायाम करना रिदे के लिए अच्छा होता है ऐसा करने से हट अटेक होने का खत्रा काफी हट तक घर जाता है यदि आप वॉकिंग करते हैं, एरोबिक स्याफे डांस क्लासेस लेते हैं तो इस से आपको काफी फैदा होगा दोस्तों आप तनाव से उबरने के लिए योगा का सहारा भी ले सकते हैं दोस्तों अपने वज़न पर धियान दें, अगर आपका वज़न ज्यादा होता है तो इस से रिद्रिगात और उच्छ रक्तिचाप का खत्रा ज्यादा होता है अपने वजन को काबू में रखें दोस्तों रेड मी जंग फूर जैसी चीजें दिल के लिए बिलकुल सही नहीं होती इससे कुलेस्ट्रोल बढ़ने की शिकायत हो सकती है जो की स्ट्रोक को बढ़ावा देता है शाका हारी और हरे पतेदार सबजियों का प्रयोग करें इसके साथ ही विभिन प्रकार के विटामिन्स, प्रोटीन्स और मिनेरल्स वाली चीजें अहार में शामिल करें सुभा नाश्ता अवश्य करें और समय पर लंच करें नमक का उप्योग कम से कम करें ब्राउन राइस के बज़ाए वाइट राइस का सेवन करें ज्यादा से ज्यादा हरी सबजियां खाएं जिसे की ब्रोकली पालक आदी जितने भी रंगीन फल होते हैं वो स्वास्त के लिए लाबकारी होते हैं आप इनका अधिक से अधिक सेवन करें दोस्तों तंबाकू और अलकोहॉल शरीर के लिए काफी ही ज्यादा नुक्सा नायक होते हैं अगर आपको दिल से सम्मंदित जरा सी भी परिशानी है तो इन से दूर ही रहना अच्छा है खाना बनाने के लिए जैतून तेल यानी की ओलिव ओल का प्रियोग ज्यादा करी परियाप नीन नहीं लेने पर शरीर से स्ट्रेस हर्मोन्स निकलते हैं जो कि धमनियों को ब्लॉक कर देते हैं और जलन पैदा करते हैं फिजिकली फिट और स्वस्त रहें साथ में दो से तीन बार शरीर की जाज करवाएं छूटी विमारियां विकारों को समझे और उसका अपचार करवाएं फाइबर युपत अहा लें आप जितना अधिक फाइबर खाएंगे आपके हार्ट इटाग के चांसस उतने ही कम होंगे अधिक से अधिक बीन्स, सूप्स और सलाट का प्रयोग करें दोस्तों आप ब्राउन राइस का सेवन अधिक करें फ्रेंड्स अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीचे और साथ इस वीडियो का अपने फाइमली और फ्रेंड्स में शिवे भी कीचे ओमेगा 3 फैटी आसेड शरीर में गुट कोलेस्टरॉल को बढ़ावा देती हैं जिसकी वजाव से दिल के रोक दूर रहते हैं इसके लिए आप सालमन फिश टीवना फिश साइडीन फिश आदी मचलियों का सेवन कर सकते हैं इसके लावा अक्रोट, अलसी, चिया बीच, आधी में भी ओमेगा 3 फैटी आसेड भरपूर पाया जाता है आप इन सब का सेवन करें ब्रेकफास्ट में फूर्ट जूस लें और इन जूस में फोलिक आसेड होता है जो की हट अटाट के खत्रे को कम करता है दोस्तों ग्रेब जूस में फ्लेवरनॉइट्स होते हैं जो की आट्री ब्लॉक करने वाले क्लोट्स को कम करते हैं ज्यादतर जूस आपके लिए अच्छे हैं बस धियान रखे कि वो शुगर फ्री होना चाहिए खाने में लहसून का प्रियुक करें अध्यायनों में पाया गया है कि लहसून खाने से ब्लड प्रेशर कम रहता है यह कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है और साथ ही ब्लड शुगर लेवल्स को भी कंट्रोल में रखता है इससे शरीर की प्रती रोधक्षमता भी बढ़ती है स्वस्त दिल के लिए विटामिन सी यूग तक हना जैसे की संत्रा नीम्बू और आवला आधी को अपने डाइट चार्ट में शामिल करें अपनी अंटी ऑक्सिडेंट गुन के कारण ये साबित हो चुका है कि विटामिन सी दिल की विमारियों को कम करने में मददगार है दोस्तों लालमिर्श का प्रयोग हम अदिकतर सबजियों को मसालेदार बनाने के लिए करते हैं पर क्या आप जानते हैं कि ये रिदे के लिए भी लाधायक है आप इसलिए लालमिर्श का सेवन अधिक करें सेप के मुरेब्बे का सेवन रिदे रोगियों के लिए काफी ही लाधायक है आप इसका सेवन जरूर करें ग्रीन टी का प्रयोग करें इसमें अंटी ओक्सिडेंट्स होते हैं जो कि आपके कुलेस्ट्रॉल को कम करते हैं और ये ब्लड प्रिशर कंट्रोल करने में भी मददगार होते हैं आप नियमी दूप से ग्रीन टी का सेवन करें दोस्तों नट्स यानि कीड वाइट फ्रूट्स का सेवन करें जिसे की बादाम और अक्रोड दिल के ही अच्छ होते हैं इसमें विटामिन E होता है ये एलडियल कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करते हैं साथ ये ओमेगा त्री फैटी आसीड से भरपूर होते हैं जो कि हमा और भी हेल्थ रिलेटेड टिप्स चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट mydailyhealthtips.in पर विजिट करिये वेबसाइट की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी जा रही है खेल जाए तो आप हमारे टी नहींए तो आप हमारे ब्सक्रिप्स कावशन में दी जा रहा है